Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. हमारी आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh के February 2022 के करंट अफेयर। हमारे करंट अफेयर का सोर्स है दी ट्रिब्यून और आज हम February के सेकंड वीक यानी 8 February से 14 February के करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो को। पहला करंट अफेयर है Atal tunnel makes it to World Book of Records. Atal tunnel का वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में नाम दर्ज हो गया है क्योंकि अटल टनल पूरे वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है जो इतनी ज़्यादा ऊंचाई पर लोकेटेड है और इसके लिए अब इसे World Book of Record London ने भी एक विशेष पहचान दे दी है। तो आइए जानते हैं अटल टनल के बारे में कुछ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है। सबसे पहले तो अटल टनल की लेंथ कितनी है? अटल टनल की लेंथ है 9.02 किलोमीटर्स। अटल टनल मनाली को लाहौल स्पीति से जोड़ती है और ये 10,000 फीट से भी ज़्यादा एल्टीट्यूड पर लोकेटेड है। ठीक है, तो अटल टनल जब से बनी है, एक तो मनाली और केलोंग के बीच में इसने 46 किलोमीटर्स का जो डिस्टेंस है वो कम किया है। इस तरह से ये हमारे ट्रैवलिंग के दो घंटों को बचाती है और साथ में ही लाहौल स्पीति को पूरे वर्ल्ड से भी जोड़ा है, क्योंकि पहले लाहौल स्पीति छः महीनों तक बंद रहता था विंटर्स में। जब से अटल टनल बनी है तब से उसे ऑल वेदर कनेक्टिविटी मिल गई है। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अटल टनल को किसने कंस्ट्रक्ट किया, मतलब किस कंपनी द्वारा अटल टनल को कंस्ट्रक्ट किया गया। तो ये स्ट्रैबैग एफकॉन्स जॉइंट वेंचर द्वारा कंस्ट्रक्ट की गई है अटल टनल और इसे बनाने में कुल टाइम लगा है 10 साल और इसको बनाने की जो कॉस्ट है वो आई है 3200 करोड़। ये वर्ल्ड की पहली ऐसी टनल है जिसमें 4G internet connectivity है और अटल टनल में जगह जगह पे आपको डेढ़ सौ मीटर के डेढ़ सौ मीटर के दायरे में एक इस तरह के आउटलेट्स भी मिलेंगे कि अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो वहाँ से इमरजेंसी डोर्स बाहर निकलने के लिए मिल जा मिल जाएंगे। और इसके साथ ही इसके नीचे भी एक अंडरग्राउंड टनल बनाई गई है ताकि इन केस किसी इमरजेंसी के वहाँ से भी निकला जा सके। ठीक है, तो जो अटल टनल है, जैसे कहा कहा गया है कि ये दस हज़ार से ज़्यादा ऊंचे फीट पर लोकेटेड है, तो इसका जो साउथ पोर्टल है वो मनाली के धुंधी में है। ठीक है, मनाली के धुंधी में है 9840 फीट पे और इसका जो नॉर्थ पोर्टल है वो लाहौल स्पीति के सिसु में लोकेटेड है जिसकी ऊंचाई है दस हज़ार एक सौ इकहत्तर फीट।
नेक्स्ट न्यूज़ है Tibet museum inaugurated at Dharamshala. जैसे कि हम सब लोग जानते ही हैं कि तिब्बत की एग्जाइल्ड गवर्नमेंट Himachal Pradesh के धर्मशाला में रहती है, तो अभी हाल ही में वहाँ पर तिब्बत म्यूजियम का इनॉग्रेशन किया गया। किसने ये इनॉग्रेशन किया? ये इनॉग्रेशन किया गया सिक्योंग पेम्पा शेरिंग के द्वारा। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? ये जो तिब्बत म्यूजियम बनाया गया है इसका मेन ऑब्जेक्टिव है लोगों को तिब्बत के बारे में बताना, ठीक है, कि जैसे लोगों को तिब्बतियन कल्चर के बारे में एजुकेट करने के साथ साथ दलाई लामा की जो लिगेसी है उसके बारे में बताने के साथ साथ ये तिब्बत की हिस्टोरिकल, पॉलिटिकल, इन्वायरमेंटल और इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस को भी आर्चीव्स, फोटोग्राफ्स और पर्सनल टेस्टिमनीज के द्वारा लोगों को बताएंगे। हमारी अगली न्यूज़ में हम बात करेंगे Himachal Pradesh के पहले बायोडाइवर्सिटी पार्क की, जिसे एंडेंजर्ड हर्ब्स को कंजर्व करने के लिए बनाया गया है। Himachal Pradesh की बहुत सारी हर्ब्स हैं जो अभी एंडेंजर्ड की स्थिति में है, यानी खतरे में है, तो उन्हें कंजर्व करने के लिए जंजैहली वैली, Himachal Pradesh के मंडी डिस्ट्रिक्ट के जंजैहली वैली के भुला में ये बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाया गया है। इस पार्क को किसने बनाया है? तो इस पार्क को Himachal Pradesh फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के national mission on Himalayan studies project के अंतर्गत बनाया गया है। और इसे बनाने की जो कुल कॉस्ट है वो एक करोड़ रुपीस आई है और पाँच हेक्टेयर की लैंड में इसे बनाया गया है। इस बायोडाइवर्सिटी पार्क के बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो आप हमारी इस वीडियो को देख सकते हो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट करंट अफेयर है drones to be used for land demarcation in Kangra. Kangra में लैंड डिमार्केशन के लिए ड्रोन्स को यूज किया जा रहा है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ड्रोन टेक्नोलॉजी। इसकी एप्लीकेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस को एग्जाम में पूछा जाता है कि जैसे ड्रोन्स को किन-किन जगहों पर यूज़ किया जाता है। ड्रोन टेक्नोलॉजी की जो मेन एप्लीकेशंस हैं वो है डिफेंस में। डिफेंस में ड्रोन टेक्नोलॉजी को टेररिस्ट अटैक के अगेंस्ट एक कॉस्मेटिक वेपन की तरह यूज़ किया जा सकता है। इसके साथ साथ ही इसे हेल्थ केयर डिलीवरी पर्पसेस के लिए भी यूज़ किया जाता है, जैसे कि तेलंगाना गवर्नमेंट ने इसे ड्रोन टेक्नोलॉजी को रिमोट एरियाज़ में वैक्सीन्स को पहुंचाने के लिए यूज़ किया था। इसके साथ साथ ही एग्रीकल्चर सेक्टर में भी ड्रोन टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा सकता है, जैसे कि जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं उनको ड्रोन टेक्नोलॉजी की मदद से स्प्रेड किया जा सकता है। और अभी अब यहाँ पर एक और एप्लीकेशन इसकी देख रहे हैं कि जो पॉपुलेटेड एरियाज हैं वहाँ पर ड्रोन टेक्नोलॉजी की मदद से लैंड को मेजर किया जाएगा। ठीक है, ये, ये और ये सब किया जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत टाइम पहले एक स्कीम को लॉन्च किया था जिसका नाम है स्वामित्व स्कीम। इस स्कीम के अंतर्गत जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है उसे पॉपुलेटेड एरिया में लैंड को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाएगा। ठीक है, इसके साथ साथ ही ये जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है इसे मॉनिटरिंग के लिए भी यूज़ किया जाता जाता है। ठीक है, इसके साथ ही लॉ एनफोर्समेंट में भी ड्रोन टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाता है। Himachal Pradesh का जो फर्स्ट ड्रोन पायलट स्कूल है उसके लिए भी सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल मिल गया है और ये कहाँ बनने जा रहा है, तो ये बनने जा रहा है आईटीआई शाहपुर में। आईटीआई शाहपुर धर्मशाला में, जो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। Himachal Pradesh का पहला ड्रोन पायलट स्कूल कहाँ बनने जा रहा है, आईटीआई शाहपुर में। तो ये थे हमारे आज के करंट अफेयर्स। जल्दी मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।